नमस्कार, भारत शक्ति के डिफेंस मंत्रा में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे इंडिया और श्रीलंका के संबंध के बारे में। कुछ दिनों से तनावपूर्ण रहा है, लेकिन किस तरह से इंडिया इसको सुधारने के लिए सॉफ्ट डिप्लोमेसी की आ, को अडॉप्ट कर रहा है, आइए नितिन गोखले से पूछते हैं। नितिन, डिफेंस मंत्रा में आपका फिर से स्वागत है।
धन्यवाद।
तो बताइए, इंडिया और श्रीलंका के बीच का जो रिलेशनशिप है, जो संबंध है, वो कई हजारों साल पुराने हैं। तो अभी सबसे पहले तो ऐसा क्या हुआ कुछ दिनों में जिसकी वजह से थोड़ी सी जो स्ट्रेन स्ट्रेन रिलेशनशिप था, थोड़ा सा तनावपूर्ण था, क्या हुआ था और किस तरह से अभी जो है इस चीज को सुधारने की कोशिश की जा रही है?
अनबन थी। हम्म। देखिए, पिछले एक साल डेढ़ साल से श्रीलंका की आर्थिक परिस्थिति जो है वो थोड़ी खस्ता है, थोड़ी कमज़ोर है और उसके कारण चीन ने उसका एडवांटेज लेके उनको काफ़ी पैसे देने की कोशिश की, उनको खरीदने की कोशिश की और भारत को जो कुछ प्रोजेक्ट्स देने थे वो भारत को एक वो ईस्ट कंटेनर टर्मिनल का प्रोजेक्ट नहीं मिल पाया किसी कारण से।
जी। हम्म हम्म।
वो उसके हमने प्रोग्राम भी किए हैं तो इस पे उसमें मैं जाना नहीं चाहूँगा अभी, हमारे दर्शक जो है प्रोग्राम देख सकते हैं।
जी।
तो उसके कारण संबंध थोड़े से तनावपूर्ण हो गए थे, थोड़ी सी खटास आ गई थी संबंधों में। तो उसको सुधारने के लिए फिर दोनों तरफ से पहल हुई और इसी सप्ताह 20 अक्टूबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कुशीनगर गए उत्तर प्रदेश में, जहां वहां के इंटरनेशनल एयरपोर्ट का उन्होंने उद्घाटन किया।
जी।
उस समय जो जो सौ से ज़्यादा बौद्ध भिक्षु जो होते हैं, बुद्धिस्ट मंक्स जिनको कहते हैं, वो आए थे श्रीलंका से दो अलग-अलग फ्लाइट्स में, और उनके कोई मंत्री भी आए थे जो नमल राजपक्षे हैं, जो वहाँ के प्रधानमंत्री के बेटे हैं और खुद मंत्री भी है, वो भी आए थे।
मंक हम्म हम्म।
और एक तरह से जो एक सिविलाइजेशनल सांस्कृतिक संबंध भारत और श्रीलंका के बीच में ढाई हजार साल पुराना है, उसको फिर से रिवाइव करने की कोशिश की जा रही है।
जी।
आपको ये बता दूं कि श्रीलंका में मेजॉरिटी बुद्धिस्ट लोग रहते हैं। वहाँ के चार महानायक जिनको कहते हैं बुद्धिस्ट रिलीजन के, वो चारों के चारों यहाँ आए थे कुशीनगर में। कुशीनगर क्यों इम्पोर्टेंट है आप पूछेंगे तो उससे पहले ही मैं जवाब दे दूं कि कुशीनगर में महानिर्वाण
हम्म। उन्होंने
उन्होंने बुद्धा का हुआ था, और जो चार सेक्रेड जगहें हैं वो उसी इलाके में है, बिहार और नेपाल में, बिहार, उत्तर प्रदेश और नेपाल के इलाके में वो है, और वो चारों बहुत पवित्र मानी जाती है बुद्धिस्ट लोग जो जो रिलीजन फॉलो करते हैं उनके लिए।
हुआ था। हम्म। हाँ, सबसे पहले तो लुम्बिनी है जहाँ पे उनका जन्म, हाँ, फिर बोध गया हो गया।
भारत में भी है, हाँ, लुम्बिनी जहाँ उनका जन्म हुआ था बुद्ध का, बोध गया में जहाँ उनको एक एनलाइटनमेंट हुआ, उनको ज्ञान प्राप्त हुआ।
एनलाइटनमेंट मिला था। हम्म। हम्म।
और तीसरी जगह है सारनाथ।
सारनाथ हाँ।
सारनाथ में उन्होंने अपना पहला अब आप भाषण कहिए, सरमन कहिए, पहला बौद्धिक उन्होंने लिया उनके फॉलोअर्स का।
हम्म। हम्म।
और कुशीनगर में उन्होंने महाप्रस्थान किया कि अपने शरीर को त्याग दिया और वो आगे चल बसे।
हम्म। त्याग दिया।
तो ये सर्किट जो है उसका अब वो कंप्लीट हो गया है। अगर कोई आता है श्रीलंका से बुद्धिस्ट जो पिलग्रिम पिलग्रिमेज है वो करने आता है तो ये वो चारों एक साथ कर सकते हैं।
हम्म।
लुम्बिनी, बोध गया, सारनाथ और कुशीनगर।
लुम्बिनी नेपाल में है हालाँकि।
लुम्बिनी नेपाल में है पर वो पास में ही है, ज़्यादा दूर नहीं है।
हम्म हम्म। जी।
तो उसके कारण क्या हुआ कि जो पुराने संबंध थे उनको एक बढ़ावा मिला और security, military, foreign policy, economic policies, उनके तहत जो एक संबंध होते हैं दो देशों के बीच में, उससे परे जाकर, उससे आगे बढ़कर ये संबंध और गहरे हो गए हैं भारत और श्रीलंका के बीच में, इसलिए इसका महत्व।
जी। क्योंकि ये जो सांस्कृतिक संबंध है और जो एक रिलीजियस एक दोनों देशों के बीच में जो एक मेल है इस बौद्धिज्म को लेकर, तो ये तो ज्यादा डीप होता है ना, ज्यादा गहरा होता है, तो इसीलिए इसको करना आई थिंक स्ट्रेटेजिकली काफी स्मार्ट डिसीजन था इंडिया का।
बहुत डीप होता है, बहुत गहरा होता है। तो ये हमेशा लोग बिल्कुल नहीं, लोग हमेशा यही कहते हैं और मैं ये मेरा भी मानना है कि चीन भले ही कितना भी वहाँ कोशिश करे या हमारे नेबरहुड में कितनी भी कोशिश करे, भारत के जो सांस्कृतिक और परम पारंपरिक संबंध हैं इन देशों के साथ, उसको कोई रिप्लेस नहीं कर सकता है।
जी। जी।
ज्योग्राफी कैनॉट बी चेंज. चीन बहुत दूर है, हम बिल्कुल पास में हैं। श्रीलंका के कितने कई सारे दोस्त मुझे कहते हैं कि हम जन्म से लेकर मृत्यु तक भारत के ऊपर डिपेंड रहते हैं। ये सिर्फ बुद्धिस्ट रिलीजन की बात नहीं है। मैं आपको ये भी बता दूं कि कैथलिक्स जो है श्रीलंका के, वो तमिलनाडु में वेल्लनकनी ट्रेल जिसको कहते हैं वहाँ आते हैं, उनके लिए फैसिलिटेशन अभी शुरू किया गया है।
हम्म। हम्म।
और जो एक सीता मंदिर है श्रीलंका में, अब पता नहीं वो रावण के समय बना था या सीता को वहाँ बंद करके रखा था, जो रामायण में हम सुनते हैं, बहुत पढ़ते आए हैं, वहाँ की कोई रेलिक्स, कोई अवशेष जो है वो अब राम टेम्पल जो अयोध्या में बन रहा है वहाँ लाए जा रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये मल्टी कल्चरल मल्टी रिलीजियस संबंध है भारत और श्रीलंका के, और उसका फायदा भारत को और श्रीलंका दोनों को हो रहा है।
जी। तो किस तरह से ये जो है चाइना को ये रोकने का एक कह सकते हैं स्ट्रेटजी था,
एक तरीका है, स्ट्रेटेजी थी। और इसमें एक चीज आप समझ लीजिए कि चाइना सिर्फ लोन दे सकता है या पैसे दे सकता है। जितने भी चीन के इंजीनियर्स, डॉक्टर्स आए, वर्कर्स आए, जहाँ वो घुल मिल नहीं सकते हैं, श्रीलंका में हो या बांग्लादेश में हो या मालदीव में हो, उनका सिविलाइजेशनल अप्रोच, उनका रहन सहन, उनका खाना पीना, उनकी भाषा सब कुछ अलग है।
बहुत ही अलग है। हम्म।
और भारत से जो संबंध है इन देशों के, उसको कभी भी रिप्लेस नहीं किया जा सकता है।
जी।
तो ये हमें मानना भी पड़ेगा, जानना भी पड़ेगा और उसके ऊपर अमल भी करना पड़ेगा। और ये भारत अभी कर रहा है, आज की बात नहीं है, कई सालों से कर रहा है, पर अभी इसको और ध्यान दिया जा रहा है इसके ऊपर। सॉफ्ट पावर डिप्लोमेसी जिसको आपने पहले इंट्रोडक्शन में कहा, ये सॉफ्ट पावर भारत की है और इसको रिप्लेस करना, बॉलीवुड म्यूजिक, लैंग्वेज, तमिल श्रीलंका में है, जो सांस्कृतिक संबंध जो भारतीय तमिलों से है, या जो मालदीव से जो लोग आते हैं केरला में, उनके जो संबंध है, ये कोई और उसको रिप्लेस नहीं कर सकता है और इसी के ऊपर भारत काम कर रहा है। ये लोगों को बताना जरूरी था डिफेंस मंत्रा में, इसलिए हमने ये प्रोग्राम आज किया।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल। तो सॉफ्ट पावर डिप्लोमेसी चाइना को रोकने के लिए और चाइना का जो डेट ट्रैप से चाइना जो दूसरे देशों को जो परेशान करता है, <laughs> अगर मैं कहूँ परेशान शब्द यूज कर रही हूँ मैं, लेकिन इस चीज़ को काउंटर करने के लिए इंडिया ने एक बहुत ही बेहतरीन तरीका अपनाया है और इससे दोनों देशों के बीच में जो संबंध है वो आ, हम आशा करते हैं कि और ज़्यादा गहरे हो जाएंगे। तो आ, देखते हैं आगे क्या होता है। Thank you very much defence Mantra देखने के लिए इस हफ्ते। आप हमें प्लीज़ यूट्यूब चैनल पे सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों को कहिए, फ्रेंड्स को कहिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Social Media हैंडल्स आपको पता ही है, आप जाइए, अपना फीडबैक ज़रूर छोड़िएगा। इस बार का शो जो था थोड़ा सा अलग था, थोड़ा सा हटके था। हमने बुद्धिज़्म पे बात की और बुद्धिस्ट साइट्स पे बात की। उम्मीद करते हैं आपने एंजॉय किया होगा इसको। मिलते हैं अगले हफ्ते। Nitin, thank you very much हमें टाइम देने के लिए। नमस्कार।